नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे भाई इंडिया की जो फाइनल 26 मेंबर की AFC Asian cup की स्क्वाड है उसके रिगार्डिंग यहाँ पे igor stimac साहब ने before leaving to the Doha Qatar एक क्लियर मैसेज दे दिया है कि जो सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा उसमें चार चीजों को प्रायोरिटी दी गई है, experience, physicality, strength and character. इसी के बेसिस के ऊपर यहाँ पे जो फाइनल स्क्वाड है वो बनी है। एंड मोस्ट प्रोबेबली इससे पता चल रहा है कि जो 50 मैन की प्रोबेबल स्क्वाड आई थी उसमें से जो यंगस्टर है उनको काफी ज्यादा कम चांस मिलने वाला है और पिछले एक डेढ़ साल से जो टीम के साथ जुड़े हुए प्लेयर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, उन्हीं को यहाँ पे कंटिन्यू किया जाएगा rather than seeing their current form. तो उसके ऊपर से ये न्यूज निकल के आ रही है कि प्रीतम कोटाल के यहाँ पे 26 में जगह बन चुकी है, लेकिन प्रीतम कोटाल के डेफिनेटली आपने आई थिंक 26 में लाया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप उसको राइट बैक ऑप्शन देख रहे हो, जो आपने पहले भी बोला था igor stimac ने कि मैं उसको सिर्फ इंडियन नेशनल टीम में राइट बैक देख रहा हूँ, देन मेरे हिसाब से वो उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। केरला ब्लास्टर के लिए भी देखिए राइट बैक पे उतने ज्यादा वो इफेक्टिव नहीं है। He can be a good option as a centre back, centre back में हैज बीन गुड लीडर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, वो सारी चीजें है, लेकिन राइट बैक में टू बी ऑनेस्ट मैं उसको एज ए ऑप्शन नहीं देखता हूँ। दूसरा प्लेयर का नाम यहाँ पे मे बी कंसिडरेशन में आ सकता है उदांता भी as a right wing option, but I think जिस तरह की परफॉर्मेंस उदांता की है टू बी ऑनेस्ट वो तो नहीं जगह बनाते, वो तो कहीं पे भी जगह नहीं बनाते, एक सिंपल सी क्लियर सी बात है। सहल अब्दुल समद का यहाँ पे क्लियर हो चुका है कि वो यहाँ पे फाइनल स्कोर में होंगे, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली लेट्स सी कि यहाँ पे क्या ऑस्ट्रेलिया के सामने वो खेलते हैं कि नहीं खेलते, वो कभी देखना सस्पेंस रहेगा। तो आई थिंक एक्सपीरियंस वाली ही हमें 26 मेंबर की स्कोर देखने को मिलेगी। लेट मी नो गाइस आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे भी OCI and POI से एक न्यूज सोर्स से रिपोर्ट निकल के आ रही है कि यहाँ पे AIFF ने FIFA को अप्रोच किया है कि विदाउट ड्यूअल सिटीजनशिप यहाँ पे जो ऑप्शन है वो एक्सप्लोर कर रहे हैं FIFA के साथ कि सिर्फ OCI/PIO कार्ड होल्डर के नाम पे क्या उसको नेशनल टीम में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एंड गवर्नमेंट के साथ भी यहाँ पे AIFF की जो है वो बातचीत चालू है। तो ये सारी प्रोसेस ऑब्वियसली अगर यहाँ पे अप्रूव होती है देन नेक्स्ट सिक्स सेवन मंथ के बाद आपको ये पॉसिबिलिटीज यहाँ पे रियलिटी बनती हुई दिख सकती है। लेट्स सी यहाँ पे किस तरह से FIFA का यहाँ पे रिस्पॉन्स आता है, क्योंकि मल्टीपल कंट्रीज ने यहाँ पे विदाउट ड्यूअल सिटीजनशिप भी इसको ऑप्शन को यहाँ पे एक्सप्लोर किया हुआ है। सो सारी चीजें हैं यहाँ पे प्रोसेस और जिस तरह से उनके रूल्स रेगुलेशन है उस हिसाब से यहाँ पे आगे चीजें बढ़ेगी। तो लेट्स सी यहाँ पे कब तक हमें यहाँ पे OCI and POI players एक रियलिटी बनते हुए दिखते हैं। उसके बाद भाई Jamshedpur FC के लिए एक बड़ी खबर आ रही है कि जो उनके हेड कोच है Scott Copper, उन्होंने भाई यहाँ पे क्लब के साथ क्या बोलते कि टाटा बाय बाय बोल दिया है एंड दोनों ने म्यूचुअली पार्टेड वेज किया है। दोनों की जो बैकरूम मैनेजमेंट है उसमें बन रही थी, कोच के कुछ अलग डिमांड थी या फिर कोच का कुछ अलग पॉइंट ऑफ व्यू विजन था एंड क्लब का जो मैनेजमेंट का था वो भी अलग था। एंड ऑपरेशन से भी वो खुश नहीं थे, क्योंकि कल ही न्यूज आई कि जो ओडिशा के सामने वो मैच खेलने गए वो टेन आवर्स की यहाँ पे बस में जर्नी करके गए और नेक्स्ट डे सीधा ही मैच खेल रहे हो, तो किस तरह से आप एक्सपेक्ट करोगे कि भाई टीम यहाँ पे परफॉर्म करेगी। तो ये सारे इश्यू भी थे एंड इससे यहाँ पे Scott Copper खुश नहीं थे, तो इसके चलते उन्होंने यहाँ पे क्लब को कल अपना लास्ट मैच As head coach of Jamshedpur खेल के उन्होंने यहाँ पे टाटा बाय बाय बोल दिया है। एंड अब जमशेदपुर ने ऑलरेडी यहाँ पे नए हेड कोच की तलाश चालू कर दी है। तो this is the you can say कि एक स्टेबिलिटी किसी भी क्लब में काफी ज्यादा जरूरी होती है। तो लेट्स सी कौन यहाँ पे नए हेड कोच Jamshedpur FC के बन के आते हैं। एंड बिफोर लिविंग यहाँ पे Scott Cooper ने बोला है कि जमशेदपुर को यहाँ पे स्ट्रेंथनिंग की जरूरत है, उनको यहाँ पे और भी ज्यादा साइनिंग की जरूरत है। तो let's see Jamshedpur FC यहाँ पे जनवरी ट्रांसफर विंडो में कौन कौन सी साइनिंग करती है वो भी देखना इंटरेस्टिंग सा रहेगा। उसके बाद भाई यहाँ पे Anwar Ali के रिगार्डिंग एक बड़ा अपडेट आ रहा है। वो भाई यहाँ पे थर्ड ऑफ जनवरी से यहाँ पे जो mohun bagan का ट्रेनिंग कैंप है उसको ज्वाइन कर लेंगे। So that's a good sign कि भाई एटलीस्ट यहाँ पे वो ट्रेनिंग में वापस आ चुके हैं। उसके बाद धीरे धीरे उसकी यहाँ पे क्या बोलते हैं कि as per the their physicality and जो स्ट्रेंथ है उसके ऊपर उसकी अवेलेबिलिटी यहाँ पे पता चलेगी। सो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे later part of the super cup में भी वो देखने को मिल सकते हैं। तो that's a good news for mohun bagan also and for India also, because हमको भी भाई मार्च में उसको वर्ल्ड कप क्वालिफायर फाइनल में चाहिए। एंड लेट होप सो कि यहाँ पे जनवरी एंड तक वो यहाँ पे खेलना चालू कर दें एंड उसके बाद फरवरी में पूरा खेलें and then he can be ready for the you can say कि March world cup qualifiers against Afghanistan. उसके बाद भाई एक और न्यूज आ रही है रिगार्डिंग द ट्रांसफर, वो आ रही है भाई Sana Singh. तो Sana Singh के रिगार्डिंग भाई दो तीन यहाँ पे क्लब है उनके लिए इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। सबसे आगे उसमें mohun bagan सुपर जायंट है, क्योंकि उनको भी भाई एक इंडियन सेंटर बैक की जरूरत है and they are going for the Sana Singh. There are other three clubs also interested for Sana Singh. So let's see यहाँ पे जनवरी ट्रांसफर विंडो में Sana Singh हमें कहाँ पे जाते हुए दिखते हैं। एंड हैदराबाद एफसी के लिए अगर Sana Singh जाते हैं देन बैक लाइन में भाई सबसे बड़ा ब्लो होगा मेरे हिसाब से, क्योंकि आई थिंक जो लीडर या फिर बैकबोन है यहाँ पे हैदराबाद की अभी वो आई थिंक Sana Singh ही है बैक लाइन में। सो लेट्स सी यहाँ पे किस तरह से हैदराबाद का भी सारा इश्यू सोल्व होता है वो भी देखते हैं। उसके बाद बात करते हैं भाई isl में कल लास्ट जो मतलब फर्स्ट हाफ के दो मैचेस थे वो खत्म हुए। यहाँ पे पहला मैच था भाई Odisha FC versus Jamshedpur and four one से भाई Odisha FC ने हरा दिया है। एंड टोटल भाई Sergio Lobera's dominance I think जिस तरह से भाई उसकी टीम खेल रही है, जबरदस्त performance. First goal no doubt यहाँ पे Jamshedpur FC की ओर से आया, रायताची का बेहतरीन गोल था वो, लेकिन उसके तुरंत बाद यहाँ पे काउंटर पे उन्होंने क्या बोलते कि गोल मारा एंड ईसा ईसा का भाई वो बेहतरीन finish, that that was a brilliant goal. And cross भी भाई अच्छा था यहाँ पे रॉय कृष्णा का बेहतरीन क्रॉस था। एंड उसके बाद यहाँ पे पेनल्टी से गोल आया डिएगो मोरिशो, देन यहाँ पे Roy Krishna score brace. So overall a very good performance from Odisha FC. And भाई थर्ड पोजीशन पे उन्होंने first half of the season को फिनिश किया isl में। एंड सर्जियो लोबेरा की टीम सीरियसली भाई यहाँ पे not only they are you can say कि isl shield contender for, but AFC cup में भी अब उम्मीद आ रही है कि भाई जिस तरह की उसकी टीम बिल्डअप हुई है एंड जनवरी में थोड़ी सी और स्ट्रेंथनिंग करते हैं then I think they are good to go to be honest. And Jamshedpur FC के लिए भाई काफी सारी चीजें जैसे अभी कोच ने भी लीव कर दिया है, सो लेट्स सी नए मैनेज नए कोच के अंडर किस तरह से वो रिकवर कर पाती है सेकंड हाफ ऑफ द सीजन में। उसके बाद भाई दूसरा मैच था fc goa versus northeast united का, जिसका मेरा प्रेडिक्शन था वन वन ही एंड वही वेल कल, कल यहाँ पे साबित हुआ। यहाँ पे fc goa ने शुरुआत अच्छी की, फर्स्ट गोल कार्लोस मार्टिनेज का हेडर, बेहतरीन हेडर, फिनिश भी बढ़िया था, लेकिन उसके तुरंत बाद भाई जिस तरह से वो पार्थिव गोगोई ने भाई राइट साइड से मूव बनाया, सिक्स सिक्स हंड्रेड मिनट बाद अब देखिए fc goa ने isl में ओपन प्ले से यहाँ पे गोल कंसीड किया and that was a brilliant Parthiv Gogoi cross and Jitin MS का लक साथ में था भाई, थाई के साथ भी वो क्या बोलते कि टच करने के बावजूद भी वो फिनिश हो गया। उसके बाद भाई जितिन एमएस को एक और यहाँ पे ब्रिलियंट चांस मिला था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसने यहाँ पे फिनिश नहीं कर पाए। एंड northeast United ने भाई FC Goa जो कि इस इस सीजन की सबसे जबरदस्त टीम लग रही है उसके सामने अच्छी फाइट पुटअप की और क्रूशियल वन पॉइंट मेरे हिसाब से स्ट्रॉन्ग टीम के सामने भले ही होम पे खेल रहे हो लेकिन एक पॉइंट लेना I think that was brilliant. And six position पे वो भी वापस आ चुके हैं अब। एंड FC Goa यहाँ पे first half of the season को सेकंड पोजीशन पे फिनिश किया विद दी 24 पॉइंट्स, बट दो मैच उन्होंने केरला ब्लास्टर्स जरूर कम खेले हैं। सो let's see Manolo Marquez यहाँ पे second half of the season में किस तरह से उनकी टीम परफॉर्मेंस करती है। एंड न्यूज आ रही है कि वो भी यहाँ पे कुछ डोमेस्टिक साइनिंग्स को देख रहे हैं। सो let's see उनकी भी कौन कौन सी साइनिंग यहाँ पे होती है। So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like and subscribe. Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।